मध्य प्रदेश में कोरोना संक्रमन की बढ़ती रफ्तार को देखते हुए सरकार के निर्देश पर प्रससनिक अधिकारी वरोको टोको अभियान चला कर सकती बरत रहे हैं और मास्क नहीं लगाने वाले और बेवज़ गुमने वाले लोगों पर जुर्माना लगा रहे हैं फिर भी बहुत से लोग अभी भी बेवज़ गुम रहे हैं ऐसे ही लापरवा युवाओं को अधिकारियों ने खुली जेल की सजा सुनाई इतना ही नहीं जेल में सजा के रूप में युवाओं से कोरुना पर एक निभंद लिखाया गया सीरोंज में ये कारीवाही थानपरभारी योगेंद्र सीह दांगी द्वारा की गई कोविड-19 को फैलने से रोकने के लिए शहर में रोकोटो को अभियान चलाया जा रहा है सीरोंज के बाजारों में यदि कोई वेक्ती बीना मास्क के या फालतु घुमता मिलता है तो उसे जेल में लाया जाता है ऐसे कई लोगों को खुली जेल में पहुचाया गया और इनसे कोविड पर निभंद लिखवाया जा रहा है सीरोंज से नरेंदर रगुवेंशी की रिपोर्ट उसे पूछा जाता है कि कोरोना से बचाप के लिए क्या उपायों के बारे में बताएं उससे की क्या है कि उसके प्रुटि जाग रुचता है कि इस अवियान के पिस्टी गोवियान और ये किल कोरोना वियान के पिस्टी जाग रुखता है दूसरा उस्वें का बचाफ कर सके और अकारण भी बाहर ना निकले इसलिए ये सब कड़वाई हम लोगों के दौरा की जाने है आपके दौरा इतनी सिक्ति के बाद भी लोग मा इसको कोई मेंसेज वगेरा इसके जरीए मैं बिलकुल आम जनता से कहना चाहता हूं कि ये आपका जीवन आपके याद में है अपने जीवन और अपने परिवार के जीवन की प्रक्षा करें और साफधानी बरतें कोसल डिस्टेंसिंग का पालंग करें माज सेनेटाइजर इ को सुरक्षित रखें यही मेरी अप्रील है आपकी सुरक्षा आपके जाए है अब देख रहें हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भीना भूलें